That is की मोनोहाइब्रिड एंड डाईहाइब्रिड। अब मेंडल साहब ने हमको तीन लॉ दे दिए, कहा कि लॉ ऑफ डोमिनेंस है, law of segregation and law of independent assortment है। कहां से दे दिया? अपने मन से तो नहीं दिया। तो मेंडल साहब ने क्रॉस करवाया किसका? तो पाइसम सटाइवम का। कितने तरीके का क्रॉस? तो भाई दो तरीके का क्रॉस, यही वो दो क्रॉस है, मोनोहाइब्रिड एंड डाईहाइब्रिड। जब एक कैरेक्टर को लेकर के उन्होंने क्रॉस करवाया तो उसको नाम दिया मोनोहाइब्रिड, और जब दो कैरेक्टर्स को साथ में रख के उन्होंने क्रॉस करवाया तो नाम दिया डाईहाइब्रिड। अब monohybrid cross. Hello everyone, स्वागत है आप सभी का Biology In Blood के इस प्लेटफॉर्म पे। मैं Shubham Shrivastava लेकर आया हूं आप सभी के लिए class 12th biology NCERT exercise solutions की Playlist. इस Playlist में आपको चार चैप्टर्स की वीडियोस ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड हैं। Playlist में ये सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। बस वीडियोस की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि पुराने टेक्नोलॉजी के साथ उसको रिकॉर्ड किया गया था। अभी हम बिल्कुल प्रॉपर टेक्नोलॉजी के साथ आपके लिए ये वीडियोस लेकर के आ रहे हैं और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं chapter number 5 principles of inheritance and variation से ncert exercise solution. NCERT जो बहुत ही कमाल की किताब मानी जाती है, जिसमें कॉन्सेप्ट्स बहुत ही कमाल के होते हैं, जिसने अपने एक्सरसाइज में भी बहुत कमाल के क्वेश्चंस दिए हैं, तो उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ही जरूरी हो जाता है। तो आज हम इन्हीं क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं और एक एक करके देखेंगे कि इस चैप्टर से कौन-कौन से बेहतरीन सवाल हमसे पूछे गए हैं और किस तरीके से हमें उनका आंसर लिखना चाहिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मेंडल की कहानी से शुरू होता है ये चैप्टर। तो क्वेश्चन पे नजर डालते हैं, पहला सवाल हमसे क्या है। पहला सवाल भी मेंडल से ही शुरू होता है और सवाल है कुछ इस प्रकार का कि mention the advantages of selecting pea plant for experiment by Mendel. हम सभी को याद है कि मेंडल ने एक्सपेरिमेंट किया था, किसके ऊपर किया तो पता चला पाइसम सटाइवम के ऊपर किया, मतलब कि पी प्लांट के ऊपर मेंडल साहब ने एक्सपेरिमेंट किया। मेंडल चाहते तो मेंडल किसी दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को भी चुन सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं किया। मेंडल ने पी प्लांट को चुना। क्या क्यों चुना उसको यहां पर समझाना है हमें, कुछ तो एडवांटेजेस उनको मिले होंगे तभी उन्होंने इसको चुना। तो उन्हीं एडवांटेजेस के बारे में हम एक एक करके डिस्कशन करते हैं। देखिए पहला पॉइंट हमारे सामने क्या आ रहा है। पहला पॉइंट हमसे ये कहता है, पेन को चुन लिया, बढ़िया। कहते हैं Gregor Mendel selected Pisum sativum for this experiment for the following reasons. ये सब कुछ रीजंस हो सकते हैं। पहला रीजन कहता है कि Pisum sativum possesses bisexual flower. देखिए बाइसेक्सुअल फ्लावर होने का बहुत ही कमाल की बात है, मतलब बाइसेक्सुअल फ्लावर है, इट मींस कि, अ, ये जो फ्लावर है इसके अंदर male as well as female दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट हमको यहां पर मिलने वाला है। अब चूंकि एक ही फ्लावर में मेल एंड फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट है, तो यहां पर खुद के साथ यहां पर पॉलिनेशन हो सकता है, मतलब खुद का जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है वो खुद के फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट के साथ आ, एक अच्छी खासी उसकी दोस्ती होगी, तो सेल्फ पॉलिनेशन यहां पर देखने को मिल सकता है। तो वही कहता है कि बाइसेक्सुअल फ्लावर होने के कारण they can easily goes under self pollination. तो खुद का जो हमारा पॉलन है वो खुद के एग के साथ फ्यूज कर सकता है। तो ये बहुत ही ज्यादा बेहतरीन एडवांटेजेस है। तो इसलिए मेंडल साहब ने क्या किया कि पाइसम सटाइवम को चुना। अब चूंकि ये बाइसेक्सुअल फ्लावर्स हैं तो हम ह्यूमंस अपना दिमाग लगा करके अगर चाहें तो हम क्रॉस पॉलिनेशन भी करवा सकते हैं। क्रॉस पॉलिनेशन करवाने के लिए बस हमें कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीजें करनी पड़ेंगी, जैसे इमेस्क्यूलेशन और बैगिंग टेक्निक का यूज करना पड़ेगा। इमेस्क्यूलेशन, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को कट करना इमेस्क्यूलेशन कहलाता है, एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को कवर करना बैगिंग टेक्निक कहलाता है। तो इस माध्यम से अगर हम चाहें तो हम क्रॉस पॉलिनेशन भी परफॉर्म करवा सकते हैं। इमेस्क्यूलेशन एंड बैगिंग से हम सेल्फ पॉलिनेशन को रोकेंगे एंड हम क्रॉस पॉलिनेशन अपने हिसाब से करवा सकते हैं। तो एक ही फ्लावर से, मतलब एक ही प्लांट में हम self pollination and cross pollination दोनों परफॉर्म करवा सकते हैं। इसके बाद तीसरा पॉइंट कहता है कि शॉर्ट लाइफ स्पैन है। शॉर्ट लाइफ स्पैन कहने का मतलब है कि काफी कम समय में ये अपने जीवन काल को पूरा करता है। तो बहुत ही जल्दी ही इसका जन्म होगा और बहुत ही जल्दी इसकी मृत्यु भी हो जाएगी। तो हमको मल्टीपल जनरेशंस देखने को मिल सकते हैं। तो शॉर्ट लाइफ स्पैन का फायदा ये है ना कि हमको बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम समय में हमको मल्टीपल, मल्टीपल जनरेशंस हमको देखने को मिल सकते हैं। बहुत ही कम समय में हमको मल्टीपल जनरेशंस देखने को मिल सकता है। ये एक छोटा सा पॉइंट हो गया हमारे सामने। इसके बाद आता है हमारे पास चौथा पॉइंट। चौथा पॉइंट हमसे ये कह रहा है कि Pisum sativum produces plenty of seeds in one generation alone. कहने का मतलब है कि एक सिंगल जनरेशन की अगर हम बात करते हैं तो सिंगल जनरेशन में हमको मल्टीपल सीड्स मिलते हैं। अब मल्टीपल सीड्स मिलेंगे तो हमको जो हमारा जो ऑब्जर्वेशन है, जो हम, अ, मेंडल साहब जो एक्टिविटी परफॉर्म करवा रहे थे, जो एक्सपेरिमेंट वो कर रहे थे, तो उनको बहुत सारे, अ, ऑफ स्प्रिंग्स मिलेंगे, तो उनको स्टडी करने में बहुत आसानी होगी। उनके जो आउटकम्स हैं कि कैसे होंगे आने वाले ऑफ स्प्रिंग्स, तो बहुत सारे ऑफ स्प्रिंग्स होंगे, तो उनका रिजल्ट जो होगा वो बहुत अच्छे तरीके से वो कंपेयर कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। एंड द लास्ट इज द कि pea plant exhibit several visible contrasting characters. अब कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स भी हमको इजीली इसमें विजिबल हैं, हमने ऑलरेडी देखा है, हम जानते हैं, चैप्टर के चैप्टर पढ़ने के दौरान हमने इस चीज को स्टडी किया था कि कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स लाइक प्लांट की हाइट टॉल होगा या ड्वार्फ होगा, सीड का कलर येलो है या ग्रीन होगा, शेप, सीड के शेप की बात करें तो राउंड है, रिंकल्ड, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारे हमने इसके ऊपर स्टडी किया था। तो ये सब कुछ पॉइंट्स है जो ध्यान में रखने हैं और ये क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। इसको आप नोट कर सकते हो, चाहो तो स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, देखते हैं उधर हमसे क्या पूछा गया है।
आ जाता है क्वेश्चन नंबर टू, डिफरेंस बिटवीन, मतलब कि दो टर्म्स है हमारे पास, हमें पता है कि ये बहुत ही खतरनाक सब्जेक्ट है, मतलब genetics का ये जो ब्रांच है बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है और ये टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजी का ये पूरा चैप्टर है, तो इसमें बहुत सारे नए टर्म्स हमको पहली बार देखने को मिले, तो वो टर्म्स हमको याद रहे हमेशा के लिए, इसलिए ncert ने हमसे क्या किया है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस पूछ दिया है, जैसा डोमिनेंस एंड रिसेसिव के बीच में, होमोजाइगस एंड हेटेरोजाइगस के बीच में, मोनोहाइब्रिड एंड डाईहाइब्रिड के बीच में। तो पहला जो है डोमिनेंस एंड रिसेसिव, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। हमें ऑलरेडी पता है कि मेंडल साहब ने कुछ तो हमें बताया था, एक कंडीशन शायद आपको याद हो, तो उस कंडीशन के बारे में एक जिक्र करते हैं। कंडीशन था कुछ ऐसा कि कैपिटल टी और स्मॉल टी साथ में था, तो इस दौरान हमने क्या कहा, इसको ना हमने टॉल प्लांट कह दिया। अब क्या बात है, इसको हमने टॉल प्लांट कह दिया, चलो ठीक है। लेकिन जब कैपिटल टी कैपिटल टी था तब तो ये टॉल था, और जिस समय हमारा ये स्मॉल टी और स्मॉल टी था उस समय ये प्लांट हमारा ड्वार्फ था। तो यहां पर अगर किसी ने genetics नहीं पढ़ा है, वो नहीं जानता है, तो वो ये कह सकता है कि कैपिटल टी और स्मॉल टी के मिलने से ये जो ऑफस्प्रिंग आएगा वो टॉल और ड्वार्फ के बीच में कहीं पर होना चाहिए। लेकिन genetics हमें ये बताता है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, जस्ट बिकॉज कि ये कैपिटल टी जो है वो स्मॉल टी से ज्यादा पावरफुल है और ये स्मॉल टी को कहीं ना कहीं सप्रेस करता है और ये अपना पावर दिखाता है और अपना एक्सप्रेशन दिखाता है, तो ये डोमिनेंट कहलाता है, और जो दब के रह गया वो रिसेसिव हो जाता है। तो ये छोटी सी चीज है, हम इसके बारे में जानते हैं। एक बार डिफरेंस देख लेते हैं। तो कहता है when a factor expresses itself in the presence और एब्सेंस ऑफ इट्स रिसेसिव फैक्टर और इज कॉल्ड डोमिनेंट। कहने का मतलब है कि अगर ये कैपिटल टी कैपिटल टी के साथ में है तो, तो यहां पर हमको टॉल देखने को मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ये कैपिटल टी एक पल के लिए अगर स्मॉल टी के साथ है तो भी ये टॉल ही देखने को मिलेगा, मतलब खुद के वालों के साथ तो ये पावरफुल है ही, अपना एक्सप्रेशन दिखाएगा ही, लेकिन अगर इसको कोई ऐसा मिल गया जो इससे वीक है तो ये उसको भी दबा करके अपना एक्सप्रेशन दिखा देगा। ये हो गया हमारा डोमिनेंस। रिसेसिव में कहता है कि it can only express itself in the absence of its dominant factor और एलील। तो कहने का मतलब है ये तभी अपना असर दिखाएगा जब ये अपने ही जैसों के साथ होगा। इट मींस कि अगर ये स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ है देन इट्स गुड कि हमको ड्वार्फ प्लांट देखने को मिलेगा, हमको स्मॉल टी का यहां पर वैल्यू देखने को मिलेगा। लेकिन अगर ये स्मॉल टी अगर किसी कैपिटल के साथ है तो फिर हमको वापस से यहां पर टॉल मिल जाएगा, ड्वार्फ वाला केस नहीं मिलेगा। सो, इसको क्या करना होगा, itself in the absence of its dominant factor. जब डोमिनेंट फैक्टर इसका एब्सेंट है, इस वाले केस में जैसे है, तो ही हमको इसका एक्सप्रेशन देखने को मिलने वाला है। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा आंसर है, इसको भी आप नोट कर सकते हैं। आगे चलते हैं हम लोग, आगे के डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं।
सो, यहाँ पर दूसरा इसके बीच में डिफरेंस है, कहता है कि it forms a complete functional enzyme that perfectly expresses. सब कहने का मतलब है कि अगर ये वाला जो कैटेगरी है या फिर अगर ये वाला कैटेगरी है तो इसमें हमको देखने को मिलता है ना कि ये जो कैपिटल टी है, ये जो कैपिटल टी है, ये जो एंजाइम बना रहा है वो कंप्लीटली एक्सप्रेस होते हैं, मतलब एक कंप्लीट फंक्शनल एंजाइम है। लेकिन इसकी बात करें तो ये जो स्मॉल टी है ये इनकम्प्लीट टाइप ऑफ एंजाइम है, नॉन फंक्शनल हो जाता है, डिफेक्टिव हो जाता है। चूंकि ये इनकम्प्लीट एंजाइम है तो एक डिफेक्ट हमको इसमें देखने को मिल रहा है, दैट इज वाई ये उतना ज्यादा एक्सप्रेसिव नहीं हो पाता और ये हमारा रेसेसिव बन के रह जाता है। तो ये कुछ दोनों के बीच में डिफरेंस है। ये दूसरा डिफरेंस ये भी नोट करने लायक, इसको भी आप नोट कर सकते हैं। देन हम मूव करेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। अगला डिफरेंस जो है हमारे सामने, दूसरा डिफरेंस जो हमसे पूछा गया है दैट इज की होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस। पहली बार ऐसा नहीं है कि हम ये वर्ड सुन रहे हैं, हमने केमिस्ट्री में भी कभी ना कभी होमो एंड हेटेरो का डिस्कशन किया है, हमने इसके बारे में सुना है। होमो का मतलब ऐसा नहीं होता है कि एक जैसा, तो होमो का मीन्स हो जाता है लाइक कि एक जैसी चीजों के बारे में हम बात कर रहे हैं। हेटेरो कहने का मतलब है कि समवेयर ये जो मिक्सचर है ना, ये अलग-अलग तरीके के चीजों का जो मिक्सचर है उसको हम लोग हेटेरो बोल रहे हैं, और एक जैसी चीजों का जो मिक्सचर है हम उसको होमो नाम देते हैं। बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, हमने बहुत बार इस चीज के बारे में डिस्कशन किया है। तो आज हम देखेंगे कि होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस के बीच में डिफरेंस। तो पहला कहता है हमसे होमोजाइगस में दे हैव सिमिलर एलील्स। अब सिमिलर एलील कहने का मतलब है कि अगर कैपिटल टी है तो इट मींस कि इसके साथ में भी कैपिटल टी ही देखने को मिलेगा, अगर स्मॉल टी है तो इसके साथ में स्मॉल टी देखने को ही मिलेगा। अगर हम इसके कैपिटल आर दैट इज कि अगर हम लोग सीड के अगर हम लोग शेप की बात कर रहे हैं कि राउंड शेप है तो कैपिटल आर लिखा तो इसके साथ भी कैपिटल आर ही लिखेंगे, अगर स्मॉल आर लिखा है तो स्मॉल आर लिखेंगे। तो ये कुछ रूल है कि दोनों के दोनों एक जैसे ही होने चाहिए, कंपलसरी है। हेटेरोजाइगस कंडीशन में डिसिमिलर ट्रेट्स होते हैं, कहने का मतलब है कि अगर एक कैपिटल टी है तो दूसरा स्मॉल टी होगा, एक अगर कैपिटल आर है दूसरा स्मॉल आर होगा, अगर एक कैपिटल डब्ल्यू है तो दूसरा स्मॉल डब्ल्यू होगा, अगर एक कैपिटल वाई है तो दूसरा स्मॉल, अ, वाई हमको देखने को मिलेगा। तो ये हमारे पास बहुत ही सिंपल से केसेस है। दूसरा डिफरेंस कहता है कि कंटेन्स ईदर डोमिनेंट और recessive allele but not both type. तो वो तो यहां पर दिख ही रहा है, या तो ये पूरी तरीके से यहां पर डोमिनेंट होगा दोनों के दोनों, या फिर दोनों के दोनों यहां पर रेसेसिव होंगे। ऐसा नहीं कि एक डोमिनेंट और एक रेसेसिव यहां देखने को नहीं मिलेगा, वहीं यहां पर एक डोमिनेंट और दूसरा रेसेसिव हमको यहां पर देखने को मिलता है। कहने का मतलब है एक डोमिनेंट है तो इसके साथ में एक रेसेसिव वाला मौजूद होगा। ये छोटा सा डिफरेंस है होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस के बीच में, नोट करने लायक और एक बार में याद हो जाने लायक ये बहुत ही सिंपल से कॉन्सेप्ट है, तो इसको भी नोट कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं अपने अगले डिफरेंस की तरफ।
सो, तीसरा डिफरेंस हमसे क्या कहता है कि they are true breeding for a specific trait and produce progeny having the same genotypes and phenotypes on selfing. तो सेल्फिंग करने पे हमको यहाँ पर जो प्रोजेनी मिलने वाले हैं उनमें जीनोटाइप और फिनोटाइप जो है बिल्कुल सेम सेम हमको देखने को मिलने वाला है। और चौथा डिफरेंस कहता है only one type of gametes are formed. Obviously, obviously gamete कैसे बनेगा, तो मियोसिस से। तो इसका जब भी तुम मियोसिस करवाओगे तो हमको capital T and capital T ही देखने को मिल रहा है, but in this case just चीजें अपोजिट हो जाती हैं गैमेट फॉर्मेशन के दौरान। अगर यहाँ पर कैपिटल टी स्मॉल टी है तो मियोसिस होगा, तो एक तरफ हमको कैपिटल टी और दूसरी तरफ हमको स्मॉल टी देखने को मिलेगा, तो दो तरीके के गैमेट्स हमको यहाँ पर मिल जाते हैं। ये डिफरेंस है। They are not true breeding and produce offspring having the three genotypes and mostly two और समथिंग थ्री फिनोटाइप्स। तो ये हमारे पास दो डिफरेंस हो गया, इसको भी नोट कर लेना है। अगर किसी प्रकार की चीजें आपको समझ में ना आए तो आप उसको बेझिझक कमेंट बॉक्स में हमसे आप पूछ सकते हैं, हम आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, दैट इज की मोनोहाइब्रिड एंड डाईहाइब्रिड। अब मेंडल साहब ने हमको तीन लॉ दे दिए, कहा कि लॉ ऑफ डोमिनेंस है, law of segregation and law of independent assortment है। कहां से दे दिया, अपने मन से तो नहीं दिया, तो मेंडल साहब ने क्रॉस करवाया किसका, तो पाइसम सटाइवम का। कितने तरीके का क्रॉस, तो भाई दो तरीके का क्रॉस, यही वो दो क्रॉस है, मोनोहाइब्रिड एंड डाईहाइब्रिड। जब एक कैरेक्टर को लेकर के उन्होंने क्रॉस करवाया तो उसको नाम दिया मोनोहाइब्रिड, और जब दो कैरेक्टर्स को साथ में रख के उन्होंने क्रॉस करवाया तो नाम दिया डाईहाइब्रिड। अब मोनोहाइब्रिड क्रॉस करवा दिया और दे दिया law of dominance and law of segregation, और डाईहाइब्रिड क्रॉस करवाया और, और बोल दिया law of independent assortment. Mono लिखा है, समझ में आता है, मोनो का मतलब है कि मोनो का मतलब होता है, हमको पता है मोनो वर्ड को अगर हम लोग ले तो मोनो का मतलब होता है एक, सिंगल बात कर रहे हैं। डाई वर्ड लिखा है तो बहुत ही सिंपल सी बात है कि यहां पर दो, तो जब एक कैरेक्टर इन्वॉल्व है तो इट मींस कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस, और अगर दो कैरेक्टर्स इन्वॉल्व है तो डाईहाइब्रिड क्रॉस। याद होगा कि हम लोगों ने जो ncert बुक ने बहुत अच्छे से प्रिंट किया है, दैट इज कि आर आर वाई वाई को क्रॉस करवाया है small R small R small Y small Y के साथ। कहने का मतलब है दो कैरेक्टर सीड के शेप एंड सीड के कलर को एक साथ ले रहे हैं, बट इन दिस केस अगर हम लोग लिखे capital T capital T cross with small T small T, इसका मतलब है सिर्फ प्लांट के हाइट को लेकर के कर रहे हैं, तो ये एक छोटा सा डिफरेंस है। एक बार स्टेटमेंट्स को रीड कर लेते हैं, दैट इज की it is a cross between parents differing in only one pair of contrasting character, तो सिर्फ एक पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स की बात है। एग्जाम्पल में है एक cross between a tall and dwarf pea plant जो यहां पर करवाया, दैट इज की ये वाला केस, ये वाला केस, और इसमें कहता है it is a cross between the parent differing in two pairs of contrasting character, ठीक है। एग्जाम्पल में आ गया है cross between a yellow wrinkled seed and a green round seed, okay, but इसके जैसे जो हमने लिखा है इसमें हमको राउंड येलो साथ में करना है, तो ये अगर येलो है, ये अगर येलो है तो इसको हम लोग यहां पर राउंड लिख देंगे, और अगर यहाँ पर ग्रीन है तो ग्रीन के साथ यहाँ पर इसको रिंकल्ड लिख देंगे, ठीक है। तो यह अब ncert के अकॉर्डिंग पूरा पूरा सही हो गया, ठीक है। इसको भी आप मेंटेन नोट कर सकते हैं। हम मूव करेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। क्लियर है? चलो ये क्वेश्चन थोड़ा टेक्निकल, टेक्निकल किस लिए, क्योंकि हमको यहाँ पर कुछ अजीब सा स्ट्रक्चर ये देखने को मिल रहा है। एक टर्म लोकी बीच में आएगा, A diploid organism is heterozygous for four loci. अब इसको तुम एक तरीके का पोजीशन मान लो, चार जगह मान लो, चार पॉइंट्स मान सकते हैं। डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म इट मींस कि हम लोग एक टू एन ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर आगे बढ़े कहता है कि हेटेरोजाइगस फॉर फोर लोकी, तो चार जगहों के लिए हेटेरोजाइगस होगा। इट मींस कि अगर ये कंडीशन है तो हम कह सकते हैं capital A small A capital B small B capital C small C and capital D small D. तो ये इस तरीके से चार लोकी के लिए हेटेरोजाइगस ऑर्गेनिज्म हो गया। कहता है कि how many types of gametes can be produced, तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है। तो फिलहाल सवाल को ये समझना है कि अगर चार लोकी के लिए ये हेटेरोजाइगस है डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म तो हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। क्लियर है? वही चीज यहां पर भी लिखा है, सेम चीज यहां पर लिखा है, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला हमारे पास ये है कि two to the power N. अब हमारे पास है two to the power N नाम का फॉर्मूला। अब एन की जगह हम लोग क्या रखेंगे, तो जितने हमारे पास हेटेरोजाइगस कितने लोकी के लिए थे, तो चार लोकी के लिए थे, तो उसी की जगह पर हमने यहाँ पर लिख दिया है two to the power four, और इसको इस तरीके से जब मल्टीप्लाई किया तो हमको पता चल रहा है सोलह गैमेट्स मिल रहे हैं। अब इसमें ये पेरेंट था कुछ ऐसा, capital A small A capital B small B capital C small C capital D small D. Genetics का यही तो मजा है। अब इसमें देखते हैं कि एक बार capital A capital B capital C capital D मिला तो हमको ऐसा गैमेट मिल गया, क्योंकि ये टू एन है और ये गैमेट बनेगा तो सीधा नंबर हाफ हो जाएंगे। तो वही सीधी सी बात है, एक बार स्मॉल वाले सब आपस में मिलके ऐसा गैमेट बना दिए, एक बार capital A capital B capital C के साथ एक बार स्मॉल डी मिल गया, हमको ये मिल गया, एक बार स्मॉल सी बीच में आ गया, ये मिल गया। तो ये कुछ लिस्ट है हमारे पास सोलह टाइप्स के गैमेट कैसे बनेंगे। एंड फाइनली हमको यहाँ पर capital A small B capital C small D, इस तरीके से टोटल सोलह गैमेट्स हमको देखने को मिल रहे हैं। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है ncert का, ये वाला नोट कर लेना, कोई दिक्कत समस्या तो पूछ लेना। और फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, देखते हैं उधर हमसे क्या पूछा गया है। क्लियर? अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर, कहता है क्या कि explain the law of dominance using monohybrid cross. Law of dominance की बात करें तो मेंडल साहब ने मोनोहाइब्रिड क्रॉस के बाद बताया। मेंडल ने हमको कहा कि जितने भी कैरेक्टर्स एक इंसान के अंदर है, नॉट ओनली इन इंसान, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर जितने भी कैरेक्टर, फॉर एग्जांपल तुम्हारे आंखों का कलर, तुम्हारे बालों का टेक्सचर, तुम्हारे बालों का कलर, तुम्हारे स्किन का कलर, तुम्हारी हाइट, तुम्हारे बोलने का तरीका, तुम्हारे नाखून, तुम्हारी फिंगर्स, तुम्हारे हर एक चीज, इसको कंट्रोल किया जाता है एक डिस्क्रीट यूनिट से जिसको फैक्टर बोलते हैं।
ये फैक्टर हमेशा पेयर में होते हैं और जब हेटेरोजाइगस कंडीशन है तो एक डोमिनेंट और दूसरा रिसेसिव होता है। एनसीईआरटी के दिए गए स्टेटमेंट्स को ध्यान में रखते हैं। कहता है कि characters are controlled by a discrete unit called factors. अगर मेरा स्किन का कलर कुछ और है, किसी की स्किन का कलर कुछ और है, तो हमारी स्किन का कलर जैसा भी है वो एक डिस्क्रीट यूनिट से कंट्रोल हो रहा है और उसी को मेंडल साहब ने फैक्टर नाम दिया। ठीक है, उनका कहना था कि फैक्टर हमेशा पेयर में होते हैं, तभी तो हम लोग हमेशा जब भी कैपिटल टी लिखते हैं तो एक साथ नहीं, हम इसको मतलब अकेला नहीं पेयर में लिखते हैं। कैपिटल वाई लिखा तो या तो कैपिटल वाई लिख दो या फिर कैपिटल वाई के साथ स्मॉल वाई लिख दो, मतलब पेयर में ही होना चाहिए। फिर कहता है तीसरा कि in a dissimilar pair of factor, जब भी डिसिमिलर पेयर ऑफ फैक्टर्स है, फॉर एग्जांपल ये वाला केस है, एक कैपिटल और एक स्मॉल वाला केस है, तो इस केस में हमको ये देखने को मिलता है कि एक जो है वो डोमिनेंट है और दूसरा जो है रिसेसिव है। ऑब्वियसली हमको ये सब चीजें पता है। तो ये हमारे पास मेंडल साहब के लॉ ऑफ डोमिनेंस के कुछ स्टेटमेंट्स। अब इस, एक बार इसको मोनोहाइब्रिड क्रॉस के मदद से समझ लेते हैं। मोनोहाइब्रिड क्रॉस हमसे ये कह रहा है, क्या कह रहा है कि पेरेंट है कैसा, टॉल और ड्वार्फ। चलो मान लिया। एफ वन जनरेशन कैसे आएगा? एफ वन जनरेशन से पहले गैमेट बनाते हैं। गैमेट इसका अगर बनाएंगे तो हमको एक बार कैपिटल टी और दूसरे गैमेट में भी हमको कैपिटल टी मिलेगा। इसमें हमको जब भी हम गैमेट बनाएंगे तो एक बार स्मॉल टी और दूसरे बार स्मॉल टी मिलेगा। पनेट स्क्वायर की मदद से अगर हम इसको इस तरीके से सजाने की कोशिश करते हैं तो ये कैपिटल टी कैपिटल टी इधर लगा दिया, स्मॉल टी स्मॉल टी, तो ये हो गया capital T small T, capital T small T, capital T small T, और यहां पर भी हो गया कैपिटल टी स्मॉल टी। तो चारों के चारों जो है हमको कैपिटल टी स्मॉल टी देखने को मिले। और ऑफ स्प्रिंग्स के अगर फिनोटाइप की बात करेंगे तो ये सारे के सारे कैसे हो जाएंगे, तो हमारे टॉल हो जाएंगे। ये बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है। अब कहना क्या है कि एफ वन जनरेशन का हम सेल्फिंग करवाएंगे। सेल्फिंग करवाना है, कहने का मतलब है खुद का क्रॉस खुद के साथ। तो ये वाला खुद का क्रॉस जो खुद के साथ है, इसके लिए एक और पनेट स्क्वायर हम ड्रॉ करना चाह रहे हैं। तो यहां पर इसका गैमेट कैसा बनेगा, एक गैमेट अगर इसकी बात करें तो एक कैपिटल टी और एक बात करें स्मॉल टी, ये दो तरीके का गैमेट बनेगा। पनेट स्क्वायर पे इसको वापस से सजाएंगे इस तरीके से, capital T small T capital T small T, इस जगह पर कैपिटल टी के साथ कैपिटल टी, इस जगह पर कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी, यहां पर भी कैपिटल, ये थोड़ा सा इसको और बेहतरीन से लिखा जाए, ठीक है, ये ऐसे कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी और यहां पर कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी और यहां पर स्मॉल टी के साथ स्मॉल टी। तो हमको देखने को मिल रहा है कि कैपिटल टी कैपिटल टी ये प्रॉपर टॉल हो जाएगा, ये कैपिटल टी स्मॉल टी वाला भी दोनों टॉल हो जाएंगे और दो जो स्मॉल टी स्मॉल टी है ये ड्वार्फ हो जाएगा।
तो हमको अगर जीनोटिपिक रेशियो की बात करें तो one is to two is to one मिल गया, क्योंकि ये एक तरीके का है, ये दो नंबर में और एक ये नंबर में। इसके कहने का मतलब है कि यहाँ पर हम कुछ और नहीं बल्कि capital T capital T is to capital T small T is to small T small T लिख रहे हैं। और यहाँ पर जो थ्री इज टू वन है, इसके कहने का मतलब है कि हम कुछ और नहीं बल्कि टॉल इज टू ड्वार्फ लिखने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ से मेंडल साहब ने हमको बता दिया, यहाँ पे पेरेंट ये पहला ही हमको समझ में आ रहा है कैरेक्टर्स जो है वो डिस्क्रीट यूनिट से कंट्रोल हो रहे हैं, हमेशा पेयर में है ये भी बता दिया। और जब ये हेटेरोजाइगस कंडीशन है तो एक डोमिनेंट और दूसरा रिसेसिव है, तभी तो ये टॉल हुआ और ड्वार्फ ये नहीं हुआ। तो ये रहा इस क्वेश्चन का आंसर, इसको भी आप नोट कर सकते हैं, इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम चलेंगे अपने अगले सवाल की तरफ, लेकिन अगले सवाल में जाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। दैट इज वाई हम एक काम करते हैं कि आने वाले क्वेश्चंस को हम इसके पार्ट टू में समझ लेंगे। फिलहाल इस पार्ट में इतना ही, बने रहिएगा Biology In Blood के साथ। कोई भी डाउट आप हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Tata, thank you, bye bye.